अपोलो मून लैंडिंग्स फेक थे 1969 से 1972 के बीच 12 नासा के एस्टोनॉट्स मून के सर्फेस पर वॉक कर चुके हैं और लिउनर री कॉनिसेंस और बिटर ने इवन फोटोज भी कैप्चर की हैं लैंडिंग साइट्स की इन डिकेड्स में कई थेयरिस क्लेम की गई हैं कि कम्प्लीट अपोलो प्रोग्राम फेक था क्लेम्स में ये पूछा गया कि आखिर मून वॉकर्स के फोटोज में स्टार्स क्यू नहीं हैं सकाय में और यूएस फ्लेग फ्लेटर कैसे कर रहा है जब मून पर कोई विंड ही ब दिख रहे हैं स्काय में स्काय जो मून का है वो ब्लैक इसलिए दिख रहा है क्योंकि मून के पास कोई आटमास्फेर नहीं है इसलिए ऐसा अपियर हो रहा है कि वहाँ पर रात है लेकिन जिस टाइम ये पिक्स ली गई है उस टाइम दिन था और जो फ्लैग है उसे सपोर्ट देने के लिए स्ट्रक्चर प्रोवाइड किया गया है ताकि वो फ्लैग ऐसा लगे कि वो फ्लेटर कर कि वो प्लेटर किया घड़ियर है उसे सद्टर कि वो फ्लेटर कि वो था रवे वो अगल ताकि वो टीवाड कि समय है उसे कि वो ए एसलिए ए समय है लेकि वो खशोफे खर भीजडना कि वो